नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल हेल्ट प्लस पर आपका स्वागत है दोस्तों आज हम बात करेंगे इसकिम्ड मिल्क के किस एज ग्रूप वालों को यह दूद पीना चाहिए मलाई यूग दूद के मुकाबले इसकिम्ड मिल्क सेहत के लिए ज़्यादा अच्छा माना जाता है इसके कई अपने पायदे हैं इसी के बारे में आज हम बात करेंगे तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज का वीडियो लेकिन अभी तक आपने हमारा चैनल नहीं किया है तो वो कर ले और वीडियो के अंतरक हमारे साथ बने रहे इसकिम्ड मिल्क यानि मलाई रही दूद ही क्यों क्रीम यूद की तुलना में मलाई रही दूद पीना सेहत के लिए आज से अधिक फायदेमन माना जाता है यूएस के एग्रिकल्चर इसकिम्ड मिल्क पीने से कार्डियो सर्कुलर बिमारीयों के खत्र को कम किया सकता है इसकिम्ड मिल्क में फैट नहीं होता बाकी सारे पोसकथ दहने और 6 महिने तक केवल उसे दूद ही पिलाए जाता है लेकिन समय के साथ दूद पीना कम हो जाता है इसलिए हर रोज दूद का सेवन सेहत के लिए फायदेमन माना जाता है कुल मिलाकर दूद को complete food मना जाता है जो बच्चों से लेकर बूडों तक सभी के लिए फायदेमंद और सेहत बनाने वाला होता है इसके धेरो फायदे हैं दूद में vitamin A, D, K और E सहित phosphorus, magnesium, iodine, वे कई अन्या mineral और fat पाया जाता है जो सरीर के विकास के लिए बहुत जरूरी होता है इसके अलावा इसमें कई enzyme और living blood cells भी पाये जाते हैं इसलिए हर रोज दूद का सेवन करना सेहत के लिए फायदेमंद माना जाता है मासपेसियों को मजबूत बनाए skimmed milk में मौझूद प्रोटीन मासपेसियों को सकती साली बनाता है अगर आप exercise के बाद skimmed milk का सेवन करते हैं तो इससे मासपेसिया मजबूत होती है इसके अलावा इसके सेवन से कोसिकाओं में होने वाली तूठ फूट की मरमत के लिए शरीर को अवश्यक उर्जबी मिलती है यह वर्काउट के कारण सरीर में आए पोसक ततों की कमी को भी पूरा करता है हड्यों को मजबूत बनाए उम्र बढ़ने के साथ हड्यों को गनत भी कम हो जाता है जिसे बरकरार रखने के लिए दूद का सेवन करना चाहिए मलाई रही दूद में केलसियम, पासपोरस और प्रोटीन के साथ विटामिन डी भी भरपूर मातरा में पाय जाता है जो हड्यों को मजबूत बनाता है पूरे सरीर के हड्यों को मजबूत बनाने के लिए दूद का सेवन करना चाहिए बढ़ती उम्र के साथ हड्यों की बिमारी की आसंका भी बढ़ जाती है और 40 की उम्र के बाद ओस्टियो पोरुसिस, गाउट, गठिया आधी होने की आसंका बढ़ जाती है लेकिन अगर आप रोज एक गिलास स्किम्ड मिल का सेवन करते हैं तो उस्टियो पोरुसिस की आसंका कम हो जाती है इसमें पाए जाने वाला कैलसियम और फासपोरस दांतों को स्वस्थ बनाए रखता है इसमें भरपूर मातरा में पाए जाने वाला प्रोटीन कैसीन हमारे दांतों के लिए बहुत उप्योगी है क्योंकि ये दांतों के इनेमल पर पतली परत बना लेता है जिससे हमारे मसूडे और दांत स्वस्थ रहते हैं दिमाग के लिए फायदे मन्द दिमाग को स्वस्थ और तेज बनाने के लिए इसकिम्ड मिलका सेवन करना चाहिए दिमाग को चुस्थ बनाने के लिए रोजाना एक गलास इसकिम्ड मिलका सेवन फायदे मन्द होता है ऐसा करने से आपकी दिमागी चमता बढ़ती है, कई स्टेडी से साबित हो चुका है कि दूद ने सिर्फ पोसक तत्व से बरपूर होता है, इससे बुद्धी पर साकरात्मक परभाव पढ़ता है और हमारा मांसिक विकास भी होता है तनाव से बचाए दोस्तो हमारा लाइफस्टाइल और हमारा खान पान हमारे तनाव का मुख्य कारण है दोस्तो डेली लाइफस्टाइल पर एक वीडियो हमने अलग से बनाई है, उस वीडियो का link मैं description में दे दूँगा और उपर आई बटन में भी आपको उसका link नजर आ रहा होगा दोस्तो आप अपने lifestyle में change गरके आप अपनी सेहत को बहतर बना सकते हैं दोस्तो अब हम अपने वापस इसी topic पर आते हैं तनाव से बचने के लिए भी skimmed milk का 7 करना चाहिए रात में सोने से पहले एक गिलास गुनगुना दूद पीने से मासपेसियों और नसों को आरा मिलता है और नीद अच्छी आती है इससे तनाव भी दूर होता है त्वचा को निखारे skimmed milk के 7 से त्वचा में प्राकर्तिक रूप से निखार आता है दरसल skimmed milk में केलसियम प्रोटीन वे चिकनाई होती है जिससे त्वचा में कसाव आता है और जुर्या कम होती है दूद में पाए जाने वाला लेक्टिक एसिड एंजाइम की तरह काम करता है जो त्वचा को कोमल बनाए रखने का काम करता है इसमें एमिनो एसिड होता है जो चेहरे को निखार परतान करता है सामने दूद में फैट की मातरा अधिक होती है जिसके कारण हमारे सरीर में कोलोस्ट्रोल की मातरा बढ़ जाती है और उसकी वज़े से हमारे सरीर का वज़न भी बढ़ जाता है जबकि स्किम्ड मिल्क में फैट ना के बराबर होता है और सभी पोसक तत्व होते हैं ऐसे में वजन कम करने के लिए इसका सेवन फायदे मन्द है इसके अलावा कैंसर से बचाओ, दिल की बिमारियों से बचाओ आखों के रोसनी बढ़ाने के लिए भी दूद का सेवन कीजिए दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा? उमीद है आपको हमारी मैनत पसंद आई होगी कमेंट सेक्शन में जाकर हमें जरूर बताए कि आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा? अगर आपके कुछ सुजाव भी है तो वो भी हमें बता सकते हैं और हाँ अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो भी कर ले इस वीडियो को दूसरों के साथ शेयर भी करें धन्यवाद अगर आप ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूले और हाँ पहला आइकोन को दवाना मत भूलना